सावन में गाय के इस अंग को छूने से जन्मों जन्मों की गरीबी दूर हो जाती है, रोडपति भी हो जाते हैं करोड़पति। दोस्तों, सावन का पवित्र महीना चल रहा है। सावन का महीना महादेव को समर्पित है। सावन के महीने में गाय के इस अंग को छूने से जन्मों जन्मों की गरीबी दूर हो जाती है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि गाय समस्त संसार की माता है। गाय एक दिव्य प्राणी है जिसमें सभी तैंतीस करोड़ देवी देवता निवास करते हैं। जिस भी घर में गाय होती है, उस घर के सभी वास्तु दोष भी समाप्त हो जाते हैं। धर्म ग्रंथों के अनुसार गाय में सभी देवी देवताओं का निवास है, अतः गाय की पूजा करने से समस्त देवी देवताओं की पूजा का फल होता है। वो भी सावन के महीने में तो सोने पर सुहागा। गाय पर सभी नक्षत्रों का प्रभाव पड़ता है। गाय की रीढ़ की हड्डी में सूर्य केतु नाड़ी होती है, जो सूर्य की किरणों से रक्त में स्वर्ण संचार बनाती है। यही स्वर्ण क्षार गाय की दूध में विद्यमान होते हैं, जो मनुष्य के लिए अमृत के समान है। इसी स्वर्ण क्षार के कारण ही गाय के दूध का रंग हल्का सा यानी कि पीला होता है। आज हम आपको बताएंगे कि सावन में गौ माता की पूजा करने से मनुष्य को कौन से फल मिलते हैं, साथ ही घर से वास्तु दोष करने, वास्तु दोष को नष्ट करने के लिए कौन से उपाय करने चाहिए और गाय के किस अंग को सावन में स्पर्श करने से शास्त्रों में अत्यंत शुभ माना गया है, क्योंकि सावन का महीना बहुत ही पवित्र होता है, महादेव को समर्पित होता है। सावन के महीने में अगर गाय की पूजा की जाए, गाय को कुछ खिलाया जाए और गाय के इस अंग को स्पर्श किया जाए तो भगवान भोलेनाथ के साथ साथ माता लक्ष्मी जी की भी विशेष कृपा प्राप्त होती है। क्योंकि दोस्तों, सावन के महीना बहुत ही पवित्र महीना माना गया है और इस बार के सावन के महीने में तो और भी कई सारे शुभ योग बन रहे हैं। गाय को जरूर आप अपने घर में जो भी कुछ बने आपको सबसे पहले गाय के लिए निकाल देना चाहिए। आइए दोस्तों, जानते हैं कि गाय को सावन के महीने में क्या ऐसे चीज़ खिलाएं और कौन से अंग को स्पर्श करें ताकि हमारे घर से गरीबी छूमंतर हो जाए और भगवान श्री कृष्ण, माता लक्ष्मी और महादेव की कृपा प्राप्त हो। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, सनातन हिंदू धर्म में गाय को, गंगा को और गायत्री को, इनको धार्मिक महत्व सबसे अधिक इनका बताया गया है। शास्त्रों के अनुसार गाय में यानी गाय के शरीर में 33 करोड़ देवी देवताओं का निवास है। जो भी जातक नित्य गाय की पूजा सावन के महीने में करता है उस पर सभी देवी देवताओं की कृपा बरसती है। जो भी सावन के महीने में गाय की सेवा करता है, उन्हें माता के समान मानता है। गौ माता उस पर आने वाले समय में सभी संकट, सभी विपत्तियों को हर लेती हैं। गौ माता कामधेनु समस्त प्रकार के कष्ट हरने वाली हैं और जातक की हर मनोकामना को पूर्ण करने वाली है। कहा जाता है कि सावन के महीने में सूर्यास्त के पश्चात जब गाय बन से घर में लौटती है तो उसके खुरों से जो धूल उड़ती है उससे मनुष्य के सभी पाप धुल जाते हैं। अगर व्यक्ति क्रोधी है, पढ़ाई में कमज़ोर है, बोलने में असमर्थ है तो व्यक्ति को गौ माता को सावन में हरा चारा अवश्य खिलाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों सावन का महीना हरियाली का महीना होता है और गौ माता के लिए अत्यंत शुभदायक ये महीना माना जाता है। इससे आपके यानी आप हरा चारा खिलाते हैं तो बुध ग्रह की दशा ठीक होती है, कुंडली में बुध ग्रह मजबूत होते हैं। गाय को शास्त्रों में अत्यंत यानी कि शुभ फलदायी माना गया है। अगर आप सावन के महीने में गाय का दान करते हैं तो आपके घर से गरीबी दूर हो जाती है, क्योंकि व्यक्ति को गौदान अवश्य करना चाहिए। नवग्रह की शांति के लिए, शनि की दशा ठीक करने के लिए काली गाय का दान अवश्य करें सावन में। इससे सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है और शनिदेव की कृपा से सब कुछ ठीक हो जाता है। और कोई कार्य रुका हुआ है तो कितने ही प्रयास करने के बाद उसमें सफलता नहीं मिल रही तो मनुष्य को गौ माता को आप रोटी जरूर सावन के महीने में खिलाएं। सावन के महीने में पहली रोटी जो बने वो आप गाय को जरूर खिलाएं और उनके कान में अपनी मनोकामना अवश्य कहनी चाहिए। गाय की डेली पूजा करने से सावन के महीने में माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर की आर्थिक स्थिति मजबूत हो जाती है। गर्मियों के दिनों में द्वार पर आई गाय को पानी अवश्य पिलाएं। ऐसा करने से व्यक्ति के सभी प्रकार के रोगों से मुक्ति मिलती है। सर्दियों में गौ माता को गुड़ अवश्य खिलाएं, लेकिन गर्मियों के दिनों में गुड़ न खिलाएं, क्योंकि श्रावण का महीना है तो श्रावण के महीने में आप गाय को सब कुछ खिला सकते हैं। अगर पितृदोष दूर करना चाहते हैं तो गौमाता को आप यानी कि रोटी और गुड़ और हरा चारा जरूर आप सावन के महीने में खिलाएं, ये फायदेमंद है। इससे सभी आपके जितने भी दोष हैं सब दूर हो जाएंगे और गौ माता की पूजा करने से नवग्रह की शांति भी हो जाती है। अगर बच्चे कहना नहीं मान रहे, उनका स्वभाव क्रोधी है, बात बात पर गुस्सा करते आते हैं, तो किसी दिन द्वार पर आई गौ माता को सावन के महीने में हाथ उनके लगा हुआ भोजन अवश्य खिलाएं। गौ माता की पीठ पर एक उबड़ा हुआ कुबड़ होता है, उस कुबड़ में शेर सूर्य केतु की नाड़ी होती है। रोजाना सुबह गौमाता के इस कुबड़ पर हाथ फेरने से, स्पर्श करने से मनुष्य के सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। उसकी आर्थिक संकट भी दूर हो जाते हैं और गरीबी का नाश हो जाता है, गरीबी बहुत दूर हो जाती है। इसके साथ ही साथ उसके सभी रोगों का नाश हो जाता है। इसलिए द्वार पर आई गौमाता की पीठ पर एक बार हाथ जरूर फेरें, यानी कि गौमाता के पीठ पर जो उबड़ कुबड़ा यानी कि कुबड़ होता है उबड़ा हुआ, उस पर स्पर्श यानी उसे छूने से लोगों की जन्म जन्मांतर की गरीबी दूर हो जाती है। लेकिन सावन के महीने में आप जरूर छुएं।
घर बनवाने से पहले उस ज़मीन पर गौ माता और बछड़े को बांधते हैं तो सभी प्रकार के वास्तु दोष दूर हो जाते हैं। जिस स्थान पर गौ माता बैठी है, बैठकर आराम करती है, वहाँ पर कभी कोई बाधाएँ, अमंगल, बुरी शक्तियाँ नहीं आती। ध्यान रहे, घर में बनी सबसे पहले रोटी गौ माता को अवश्य खिलाएँ। इससे परिवार में सुख शांति बनी रहती है, क्लेश दूर हो जाते हैं। गौ माता के पंचगव्य हज़ारों रोगों की दवा है, इसे सेवन करने से असाध्य रोग भी मिट जाते हैं। परिवार में गौ से प्राप्त पंचगव्य पदार्थों का अवश्य उपयोग करें। पंचगव्य के बिना पूजा पाठ हवन में सफलता नहीं मिलती। गौमाता के गोबर से बने उपलों से रोज़ाना घर, दुकान, मंदिर और परिसरों में धूप करने से वातावरण शुद्ध हो जाता है। सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है और व्यापार में वृद्धि होती है। साथ ही ग्राहकों की संख्या भी बढ़ती है। अगर आपके अगर आपके घर में रोज़ाना गौ माता आती है सावन के महीने में तो आप बहुत ही भाग्यशाली हैं। यह आपके जीवन में अच्छा समय आने का संकेत है। महादेव की कृपा बरसेगी, साथ ही माता लक्ष्मी जी की भी कृपा बरसेगी, क्योंकि गौ माता ऐसे ही घर पर जाती हैं जिस घर में पवित्र शुद्धता और अच्छे लोग निवास करते हैं। इसलिए द्वार पर आई सावन के महीने में गौ माता को बिना रोटी खिलाए ना भगाएँ। गौ माता के गले में सावन के महीने में घंटी ज़रूर बांधें। गाय के गले में घंटी बांधने से और बजने से गौ माता की आरती होती है और इससे 33 करोड़ देवी देवता की आरती होती है और उनका फल मिलता है। गौ माता के गोबर में माँ लक्ष्मी का वास होता है। गौ माता के मूत्र में गंगा जी का वास होता है। इसीलिए गौ माता की पूजा और दूध का सेवन करने से तन मन से जो भी व्यक्ति गौ माता की पूजा आराधना करता है सावन के महीने में बैतरणी नदी को पार कर जाता है वह और गोलोक धाम में निवास करता है। गौमाता के पीठ पे उबड़ा हुआ कुबड़ को स्पर्श ज़रूर करें। अगर आपके घर में गौ माता आई है सावन के महीने में या फिर आप कहीं पर भी जाकर अगर कहीं जा रही हैं तो गौ माता के पीठ पर ज़रूर स्पर्श करके गौ माता से आशीर्वाद लें। आपके जन्म जन्मांतर की गरीबी दूर हो जाएगी, रोडपति भी हो जाएँगे करोड़पति। जी हाँ दोस्तों। तो दोस्तों कमेंट में ज़रूर लिखेगा हर हर महादेव, जय माँ लक्ष्मी। साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।